Hello everyone, you all are watching IASP Simplified. और Ghatnachakra eye drishti की बुक लगभग 75% हमारी ओवर ओवर हो चुकी है। जो भी टॉपिक्स आपको नेशनल इंपॉर्टेंस, नेशनल से रिलेटेड मिसलेनियस टॉपिक्स, स्कीम्स और भी बहुत सारे, जैसे इन्वायरमेंट वाला पोर्शन, इंटरनेशनल रिलेशन वाला portion, reports and indices of international terms, and अगर एक नेशनल का रिपोर्ट्स एंड इंडाइसेस बचा है, उसके बाद साइंस एंड टेक वाला पोर्शन बचा हुआ है, फिर यूपी स्पेशल बचा है और कुछ नहीं बचा है, ठीक है। तो अभी हम लोग देखने वाले हैं जो 11 नए रामसर साइट को ऐड किया गया है। तो बेसिक इसमें हम लोग क्या करेंगे, रामसर साइट के जितने भी फैक्ट्स हैं उसको समझ लेंगे। आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, रामसर से क्वेश्चन एक ना एक एक्सपेक्ट कर सकते हो कि एक क्वेश्चन वो डाल देंगे कहीं ना कहीं, किसी ना किसी पोर्शन में, किसी ना किसी लाइन में आपको मिल जाएगा एक क्वेश्चन, जिससे जो अगर आप इसको कर लेते हो तो उसको टैकल कर लोगे आराम से। तो बेसिकली जो रामसर साइट है ना, वो डील करता है किस चीज़ पे, तो वो डील करता है आपको wetlands पे, ठीक है। अगर हम बात करें Ramsar Convention की, रामसर साइट्स की, तो जो ये रामसर है ना, वो एक शहर है, एक सिटी है ईरान में, यह एक ईरानियन सिटी है। और ये जो एक तरीके का कन्वेंशन हुआ wetlands पे, वो हुआ आपको एक तरीके का इंटर गवर्नमेंटल ट्रीटी है। इंटर गवर्नमेंटल कहने क्या मतलब हुआ, गवर्नमेंट्स के बीच का, जिसको अडॉप्ट किया गया 2 फरवरी 1971। अब बोलिएगा ये डेट याद रखना है, नहीं, 1971 याद रखना है, 1971 याद रखना है। कहाँ पे हुआ था, ईरानियन सिटी में, रामसर के जो सिटी है ईरानियन, उसमें हुआ था। 1971 में इस ट्रीटी को अडॉप्ट किया गया। लेकिन अगर हम बात कहें कि ये इसको फोर्स में कब लाया गया, इसको फोर्स में लाया गया है आपको 1975 में। अगर हम अगस्त 2022 की बात करें, यह जो रिपोर्ट है अगस्त 2022 की अपडेटेड रिपोर्ट है, तक इंडिया ने 11 नए wetlands को ऐड किया है अपने रामसर साइट्स में। इसी के साथ साथ टोटल इंडिया का जो रामसर साइट्स है वो हो गया है 75। क्लियर है। अब हम लोग जान लेते हैं कुछ रामसर साइट्स जो हमारे इंडिया में है उसके बारे में। देखिए, अब आप कहोगे wetlands को इतना बढ़ावा क्यों देना, तो एक चीज़ समझिए, wetlands का सबसे मेजर काम क्या है, इन्वायरमेंटल जो चेंजेज आ रहे हैं ना, उसको ये स्लो डाउन करता है। wetlands का सबसे बड़ा काम क्या होगा, CO2 sequestration, carbon जो इमिट हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ रही है ना, उसको सिक्वेस्ट्रेट करता है ये। सिक्वेस्ट्रेट कहने का क्या मतलब हुआ, कार्बन को एक तरीके से कार्बन बेड की तरफ बिहेव करेगा, कार्बन को सिंक कर लेगा खुद में। सिंक करने का क्या मतलब हुआ, एक तो होता है सोर्स, एक होता है सिंक।
सोर्स वैसे चीज़ों को बोलेंगे जो कार्बन इमिट करते हैं, जैसे इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स, जैसे नॉर्मल इंडस्ट्रियल वेस्टेस, जैसे हम लोग मोटर व्हीकल यूज़ करते हैं वो, जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी हम लोग इमिट करते हैं, ये कहाँ से, तो एसी यूज़ करते हैं उसमें। तो वेटलैंड्स क्या करता है ना, वो सिंक की तरह बिहेव करता है, सोर्स की तरह नहीं बिहेव करता है। सिंक कहने का क्या मतलब हुआ, वो जो एक्सेसिव कार्बन है उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, एब्जॉर्ब। तो ये नेचुरल कार्बन सिक्वेस्टर है। जिस तरीके से प्लांट्स एंड ट्रीज भी कार्बन को सिक्वेस्ट्रेट करता है, उसी तरीके से वेटलैंड्स भी इसमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। सेकेंड चीज़, अब हम लोग समझेंगे वेटलैंड्स के बारे में थोड़ा सा और। देखिए वेटलैंड्स क्या करता है, बेसिकली वेटलैंड्स एक तरीके का ऐसा इकोसिस्टम है जहां पे बहुत सारे स्पेसीज होते हैं ना, वो ब्रीडिंग करते हैं। उनके लिए बायोलॉजिकली, केमिकली, फिजिकली एक ऐसा एनवायरनमेंट मिलता है उस वेटलैंड्स के साइट पे जो उनके लिए बहुत ही अच्छा होता है। उनके लिए न्यूट्रिटिव वैल्यूज़ भी वहाँ ईजिली मिल जाते हैं उनको, उनके लिए प्लस जो उनका जो ब्रीडिंग स्टेशन होगा, जो लोकेशन होगा वेटलैंड्स में, वो वहाँ पे उनके लिए काफ़ी ज़्यादा फेवरेबल होता है। खाने पीने की चीज़ें भी मिल जाएंगी, बायोलॉजिकल वेस्ट भी हो जाएगा और प्रोडक्टिव जो जैसे उसके उनके लिए शेल्टर भी हो जाएगा बहुत अच्छा। आप एक चीज़ देखना, कहीं पे भी किसी वेटलैंड्स के पास जाना, जैसे मैं कंवरताल वेटलैंड्स की बात कर लेता हूँ जो बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट ऑफ बिहार में है, वहाँ आप जाना, बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स मिलेंगे आपको, बहुत सारे माइग्रेटरी बर्ड्स मिलेंगे। इसका रीज़न क्या है? रीज़न यही है, आखिर माइग्रेटरी बर्ड को कैसे पता चला कि इस रीज़न पे हम रहेंगे तो मेरे लिए बहुत अच्छा है। वो उनके लिए इतने फेवरेबल कंडीशंस होती हैं ब्रीडिंग के लिए, फूड अवेलेबिलिटी ईजिली हो जाता है और जो नेचर होता है आसपास का वो उनको काफ़ी सपोर्ट करता है, इकोलॉजिकली, बायोलॉजिकली, फिजिकली, सब कुछ से। तो आप समझिए कि एक तरीके से ब्रीडिंग स्टेशन है, एक तरीके से कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन करवाता है। दूसरा तीसरा चीज़ क्या है, फ्लड को स्लो करता है, सॉइल इरोजन को स्लो करता है, और भी बहुत सारा चीज़ है। अब हम लोग समझ लिए रामसर साइट्स के बारे में, वेटलैंड्स के बारे में। अब हम लोग समझेंगे रामसर साइट जो इंडिया में है उसके बारे में थोड़ा सा, जो भी की पॉइंट्स है उसको समझेंगे। अगर हम लोग बात करें न्यूली एडेड साइट्स की, तो लगभग ग्यारह ऐड किया गया है। ग्यारह जो नई साइट्स इंक्लूड किए गए हैं वो स्टेट्स में, वो कौन कौन से स्टेट में किए गए हैं, तो वो किए गए हैं आपको तमिलनाडु, तमिलनाडु में चार ऐड किए गए हैं, फिर ऐड किए गए हैं उड़ीसा में तीन, फिर ऐड किए गए हैं जम्मू एंड कश्मीर में दो, और एक किया गया है मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र में। तो देखिए क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना, मैं ये समझिए, ये आपको याद नहीं रखना है। हाँ, अगर आप स्टेट से बिलोंग करते हैं, स्टेट की पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तब आप याद रख सकते हैं, अदरवाइज इसको याद रखने की जरूरत नहीं है। हमें ये पता होना चाहिए हमें क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, क्या डिस्कार्ड करना है, किस चीज़ को लेके जाना है एग्जाम में। तो अगर हम लोग बात करें तो टोटल रामसर साइट्स हो गई है 75। इंडिया एट 75 पे इसको पुराया गया है इंडिया एट 75 पे इसको ले गया, ले जाया गया है 75 पे। अगर हम लोग बात करें वैसे स्टेट्स जिसमें maximum number of Ramsar sites हैं, वो है तमिलनाडु 14। देखिए ये फैक्ट हुआ जो आपको याद रखनी है, ठीक है, points to be remember. Tamil Nadu में 14 और यूपी में 10। यूपी वाले याद रखिएगा, यूपी पीसीएस एकदम क्लोज है, तो यूपी में है 10, ठीक है। अगर हम लोग बात करें इंडिया की largest wetland under Ramsar convention, ठीक है, देखिए रामसर में क्या हुआ ना, एक डायरी बनाया गया, एक तरीके से एक डायरी बनाया गया, ठीक है। तो हम लोग अगर लार्जेस्ट वेटलैंड की बात करें, देखिए मैं आपको बता रहा था ना कि वेटलैंड्स पे रामसर में हुआ क्या, तो एक तरीके से एक डायरी बनाया गया। अब आप पूछोगे डायरी बना क्या किया, तो अपडेट किया गया कि कौन से ऐसे वेटलैंड्स हैं जो डिजर्व करते हैं कि उस डायरी में, उस डायरी में उसको हम लोग मेंटेन कर लें। हाँ, Ramsar site 1, Ramsar site 2, Ramsar site 3, Ramsar site 4, Ramsar site 6, इस तरीके से N number of Ramsar sites. उसके बाद क्या होगा, उनको बचाने के लिए, उनको कंजर्व करने के लिए स्पेशल स्पेशल चीज़ों को किया जाएगा, ठीक है, उनका खासा ख्याल रखा जाएगा, इसीलिए ये इंपॉर्टेंस है। चलिए तो हम लोग लार्जेस्ट वेटलैंड की बात कर ले Ramsar Convention में इंडिया में, तो आपको पता होना चाहिए सुंदरबन वेस्ट बंगाल, जो कि आपको लगभग लगभग आपको 4,23,000 हेक्टेयर में फैला है। क्लियर है। सुंदरबन आपको पता होगा बंगाल टाइगर के लिए पॉपुलर है, कुछ पार्ट मैं, कुछ पार्ट बंगाल में, कुछ पार्ट बांग्लादेश में। इसका वर्ल्ड का सबसे बड़ा वेटलैंड नहीं, डे, डेल्टा, ये तो आपको पता होगा वर्ल्ड का मैनग्रोव्स में सबसे बड़ा पूरे दुनिया का, ठीक है। अगर हम लोग बात करें स्मॉलेस्ट वेटलैंड की, स्मॉलेस्ट वेटलैंड की बात करें तो इंडिया में तो एक रेणुका वेटलैंड है हिमाचल प्रदेश में, सिर्फ 20 हेक्टेयर में फैला है वो। ये सब फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। रेणुका वेटलैंड्स हिमाचल प्रदेश 20 हेक्टेयर में फैला है। पहले वेटलैंड की बात करें Ramsar Convention के अंदर में तो चिलिका लेक एंड अगर हम लोग बात करें तो चिलिका लेक जो है, जो उड़ीसा में है, वो वेटलैंड जो एंड केवलादेव नेशनल पार्क जो राजस्थान में है, यह फर्स्ट वेटलैंड था इंडिया का। 1981 में इसको वो लाया गया इंपैक्ट में, ठीक है, 1981 में। याद रखिएगा चिलिका लेक जो कि लैगून वाटर लेक है। लैगून वाटर लेक कहने का क्या मतलब हुआ, वैसे लेक्स जो सी से बनते हैं। क्लियर है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कुछ की हाईलाइट की। अगर हम लोग बात करें तो इंडिया जो है वो एक तरीके का कॉन्ट्रैक्टिंग पार्टीज है Ramsar Convention में, जिन्होंने रामसर ईरान में 1971 में पार्ट किया था। क्लियर है। चलिए अब हम लोग कुछ और समझते हैं। बेसिकली इंडिया ने इंटर तो किया था 1971 में, लेकिन पार्ट जो उन्होंने लिया फरवरी 1982 से, वो अपने आप को फोर्स में लाए थे Ramsar Convention में।
दो 2022 की बात करें तो टोटल 19 साइट्स को डिक्लेयर किया गया है Ramsar site. Goa and Karnataka में, गोवा एंड कर्नाटका में पहली रामसर साइट्स उनको मिली है 2022 में। याद रखिएगा, गोवा एंड कर्नाटक की अगर हम बात कर ले तो उनको पहली रामसर साइट मिली है कर्नाटक में। अब हम लोग कुछ वेटलैंड्स इन इंडिया की बात कर लेते हैं। इंडिया का वेटलैंड कवर है 4.63% of the geographical area of the country. 4.63% जो है इंडिया का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया वो वेटलैंड्स कवर करता है। आप मुझे बताइएगा इंडिया का टोटल ज्योग्राफिकल एरिया कितना स्क्वायर किलोमीटर में फैला है। अगर हम लोग बात करें state wise distribution of wetlands की तो गुजरात टॉप पे है विथ 34,749.5 स्क्वायर किलोमीटर। देखिए वेटलैंड्स अलग होता है, रामसर साइट्स अलग होता है। वेटलैंड्स बहुत ज़्यादा हो सकते हैं लेकिन रामसर साइट्स में कुछ लिमिटेशंस, कुछ कंडीशंस होते हैं जिसके बाद ही उसको इंसर्ट किया जाता है रामसर के डिक्शनरी में, ठीक है। चलिए, तो गुजरात में सबसे ज़्यादा वेटलैंड्स हैं 34,749.5 स्क्वायर किलोमीटर एरिया। उसके बाद फिर आंध्र प्रदेश में फॉलोड है 14,471.33 square kilometre area. Then Uttar Pradesh तीसरे नंबर पर अगर वेटलैंड्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा एरिया में तीसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश का आता है 12,425.3 स्क्वायर किलोमीटर। उसके बाद वेस्ट बंगाल आता है 11,079.07 स्क्वायर किलोमीटर। कुछ और फैक्ट समझ लेते हैं। अगर हम लोग बात करें वैसी कंट्री जहां सबसे ज़्यादा मोस्ट रामसर साइट्स है तो वो है आपको यूनाइटेड किंगडम, 175 रामसर साइट्स है। देखिए ये सब फैक्ट्स आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो यूनाइटेड किंगडम सबसे ज़्यादा रामसर साइट्स को कैरी आउट करता है 175। फिर मेक्सिको जो साउथ साउथ अमेरिकन कंट्री है उसमें 144 वेटलैंड्स हैं रामसर लिस्ट में। बोलीविया की बात करें जो कि साउथ अमेरिकन कंट्री है, आपको पता होगा, लार्जेस्ट एरिया, सबसे ज़्यादा एरिया कवर करता है रामसर के कन्वेंशन में, याद रखिएगा। एक लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ चौबीस स्क्वायर किलोमीटर एरिया को यह कवर करता है रामसर कन्वेंशन में। तो सबसे ज़्यादा अगर एरिया की बात करें तो बोलीविया, ठीक है, आपको पता होगा ए बी सी, ठीक है, अर्जेंटीना, बोलीविया एंड चिले। चलिए अब मूव करते हैं हम लोग Canada, Chad, Congo. Chad and Congo आपको पता होगा अफ्रीकन कंट्री है। एंड रशियन फेडरेशन, उन्होंने उनको भी बहुत सारा चीज़ बहुत सारे एरिया को डेजिग्नेट किया गया है रामसर में, लगभग हंड्रेड थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर का एरिया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इंडिया में कुछ मेजर साइट्स पे जो कि Ramsar Convention में एडेड हैं और इंडिया में कौन डिफरेंट डिफरेंट स्टेट की हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है। तो पंजाब की बात सबसे पहले करते हैं हम लोग, पंजाब की बात करते हैं तो सबसे पहला ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व सितंबर 26 2019 में ऐड किया गया। फिर हरिके लेक, देखिए डेट याद रखने की एकदम बिल्कुल जरूरत नहीं है। हाँ एक चीज़ आप याद कर लेना, अगर आप उस स्टेट से बिलोंग करते हो, उस स्टेट की पीसेस देने वाले हो तब याद कर लेना। हरिके लेक, फिर रोपर, फिर केशोपुर मियानी कम्युनिटी रिजर्व, फिर Kanjli Nangal wild life sanctuary. Haryana की बात कर लें तो भिंडरावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसको मई 25 2021 में ऐड किया गया। सुल्तानपुर नेशनल पार्क एक बर्ड सेंचुरी भी है, मई 25 2021 को ऐड किया गया। अब हम लोग बात करेंगे राजस्थान की, तो राजस्थान की बात कर लेते हैं तो सांभर लेक आपको पता है मार्च तेईस उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ नब्बे को उसको ऐड किया गया। फिर केवलादेव नेशनल पार्क अक्टूबर एक दो नाइनटीन एटी वन को, ये सबसे पहला था जिसको ऐड किया गया था रामसर साइट के अंदर में। इसी में अगर हम लोग अब हम लोग गुजरात की बात कर लें तो गुजरात में नाले नाल सरोवर बर्ड सेंचुरी, इसको सितंबर चौबीस दो हज़ार बारह में ऐड किया गया। थोल लेक दो हज़ार इक्कीस में ऐड किया गया। वाधवना वेटलैंड, इसको दो हज़ार इक्कीस में ऐड किया गया। खिजड़िया बर्ड बर्ड सेंचुरी, इसको दो हज़ार इक्कीस में ऐड किया गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश की बात कर ले तो भोज वेटलैंड, कहाँ राजा भोज वाले भोज, भोज वेटलैंड। फिर सखिया सागर लेक, सिरपुर वेटलैंड, यशवंत सागर, इसको ऐड किया गया रामसर साइट्स में। अब महाराष्ट्र की बात कर लेते हैं, ठीक है, एक एक करके सारे स्टेट को देख लेते हैं, फिर उसके बाद थोड़ी एक बार में सारा बाइंड अप हो जाएगा। महाराष्ट्र की देख लेते हैं, बात कर लेते हैं तो नांदूर, मांदेश्वर, फिर लोनार लेक, फिर थाने क्रिक। गोवा की देख ले तो नंदा लेक, इसको देखिए रिसेंटली ऐड किया गया दो हज़ार बाईस में, तो गोवा याद रखिएगा। कर्नाटक, इसको ये भी रिसेंटली ऐड किया गया तो इसको भी याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो कर्नाटक की बात कर ले तो आपको है रंगाथिट्टू बर्ड सेंचुरी दो हज़ार बाईस में ऐड किया गया है। गोवा का नंदा लेक भी दो हज़ार बाईस में ऐड किया गया है। केरल की बात कर ले, वेमान कोल वेटलैंड दो हज़ार दो में ऐड किया गया है। अष्टामुडी लेक दो हज़ार दो में ऐड किया गया है। उसके बाद आपको सस्तमोकोट्टा लेक ये दो हज़ार दो में ऐड किया गया है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर की। वुलर लेक उन्नीस सौ नब्बे में ऐड किया गया था। होकेरा वेटलैंड दो हज़ार पाँच में, सुरिनसर मानसर लेक दो हज़ार पाँच में, Salbuk wetland and conservation reserve ये दो हज़ार बाईस में, हाइगन वेटलैंड्स कंजर्वेशन रिजर्व दो हज़ार बाईस में। लद्दाख की बात कर लेते हैं तो सो मोरीरी दो हज़ार दो में, फिर सोकर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स ये दो हज़ार बीस में ऐड किया गया है, ठीक है। अब हम लोग हिमाचल प्रदेश की बात कर लेते हैं तो पोंगदाम लेक दो हज़ार दो में, फिर आपको चंद्रेटल चंद्रताल लेक दो हज़ार पाँच में, रेणुका वेटलैंड दो हज़ार पाँच में। देखिए आप उस स्टेट से बिलोंग करते हो या फिर उस स्टेट के पीसेस देने जा रहे हो तभी हर एक नाम को याद करके जाना, नहीं तो फिर कोई कोई ज़रूरत नहीं है। एक बार मैप पे एलोकेट कर लेना, वो कोई कोई दिक्कत नहीं है। एक बार मैप पे एलोकेट करोगे तो आसान, आसान से ध्यान रहेगा। अब चलिए भैया हम लोग बात करते हैं उत्तराखंड की। तो ये है अशान कंजर्वेशन रिजर्व दो हज़ार बीस में ऐड किया गया। अब आते हैं हम लोग यूपी पे। यूपी ध्यान रखिएगा, यूपी पीएसएस देने जा रहे हैं तो अपर गंगा रिवर दो हज़ार पाँच में, हैदरपुर वेटलैंड दो हज़ार इक्कीस में, बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दो हज़ार इक्कीस में, समसपुर बर्ड सेंचुरी दो हज़ार उन्नीस में, पार्वती अर्गा बर्ड सेंचुरी दो हज़ार उन्नीस में, समान बर्ड सेंचुरी दो हज़ार उन्नीस में, सूर सरोवर दो हज़ार बीस में, संधि बर्ड सेंचुरी दो हज़ार उन्नीस में, नवाबगंज बर्ड सेंचुरी दो हज़ार उन्नीस में, फिर आपको सरसई नवार झील दो हज़ार उन्नीस में। बिहार की बात कर लेते हैं तो कबरतार वेटलैंड जो बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया बेगूसराय डिस्ट्रिक्ट में है, जुलाई इक्कीस दो हज़ार बीस को इसको ऐड किया गया। असम में देखें तो दीपोर भील, मणिपुर की देख लें तो लोकटक लेक, ठीक है, मणिपुर की लोकटक लेक बना एक लार्जेस्ट फ्लोटिंग नेशनल पार्क है जिसको कहते हैं केबुलम जाओ नेशनल पार्क, जो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है एकमात्र पूरे वर्ल्ड में। क्लियर है। दूसरी चीज़, मणिपुर को ध्यान रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे रिसेंटली ट्रेन लाया गया है पहली बार। त्रिपुरा रुद्रसागर लेक, त्रिपुरा में बैम्बू बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, याद रखिएगा। बैम्बू जो त्रिपुरा की होती है वो ए वन क्वालिटी की होती है इंडिया में। मिजोरम की बात कर लें तो पाला वेटलैंड, वेस्ट बंगाल में Sundarban wetland, east Kolkata wetland, ये दोनों है। उड़ीसा की बात करें, ये भी इंपॉर्टेंट है, चिलिका लेक, सतकोशिया गॉर्ज, भितरकनिका मैनग्रोव। ये भितरकनिका है ना, यहाँ पे एक टर्टल आती है ऑलिव रिडले टर्टल, ये ब्रीडिंग के लिए आती है और यहाँ काफ़ी फेमस है ये टर्टल, याद रखिएगा। भितरकनिका नेशनल पार्क में मिलती है, भितरकनिका मैनग्रोव में। फिर Hirakud reservoir, Tampara lake and Ansupa lake, याद रखिएगा। फिर हम लोग मूव करते हैं आंध्र प्रदेश की तरफ, वहाँ का वेटलैंड है कोलेरू लेक, कोलेरू लेक याद रखिएगा। अब हम लोग चलते हैं तमिलनाडु, जहाँ सबसे ज़्यादा है। तमिलनाडु में देखते हैं Gulf of Mannar marine biosphere reserve 2022 में ऐड किया गया, Point Calimere wildlife, Pichavaram mangrove, Pallikaranai marsh reserve, Vellode bird sanctuary, Koonthankulam bird sanctuary, Karikili bird sanctuary, Udaya Marthapuram bird sanctuary, फिर आपको है Vedanthangal bird sanctuary, Vembanur wetland complex, फिर आपको है चित्रगांधी बर्ड सेंचुरी। ठीक है, हम लोग बात कर लेते हैं Vadayur bird sanctuary, Kanjirakulam bird sanctuary and Suchindram Terur Teriyur wetland complex, ये सारा आपको मिल जाएगा तमिलनाडु में। ठीक है, तो ये था हमारा wetlands के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। इससे बाहर आपको wetlands के बारे में कुछ भी नहीं पढ़ना है, कुछ भी मतलब कुछ भी नहीं। ठीक है, आप अगर मेरे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर आपकी साइंस वीक है, प्लेलिस्ट पड़ा है ghatnachakra का, वो देख लो। और भी बहुत सारे, अगर आप uppcs, यूपी के किसी भी एग्जाम या बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो या यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हो। ठीक है, थैंक यू.